हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम धीरज मोहन द्विवेदी एंड स्वागत है आपके फेवरेट चैनल Magnet Brains पर। Magnet Brains एक ऐसा चैनल जहां पर आपको मिलता है बिल्कुल फ्री ऑनलाइन एजुकेशन और वो भी एक क्वालिटी एजुकेशन। तो चलें आज हम शुरू करेंगे आपके Class 12 Physics का जो चैप्टर है, chapter number 11, that is dual nature of radiation and matter. और आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं NCERT Solutions Part 3। मतलब part 3 का मतलब मैंने क्या किया है कि इस पूरे एनसीईआरटी जो आपके एक्सरसाइज है उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस थे, तो मैंने इसको डिफरेंट पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। तो पहले जो दो पार्ट हम देख चुके हैं जहां पर क्वेश्चन नंबर 10 तक हो चुका है अपना काम। तो आज जो part 3 है उसमें हम क्वेश्चन नंबर 11 से शुरू करेंगे। ठीक है, तो शुरू करें। चलो ध्यान देना, क्वेश्चन नंबर 11 क्या कहता है। देखो क्वेश्चन नंबर 11 में है light of wavelength 488 nanometre is produced by an argon laser which is used in photoelectric effect. ठीक है, when light from this spectral line is incident on the emitter, the stopping या cutoff potential of photoelectron is 0.38 volt. ये stopping potential की वैल्यू है। Find the work function of the material from which the emitter is made. तो अपन को वर्क फंक्शन बताना है किसका, उस मटेरियल का। और आप जानते हैं क्या होता है work function, minimum amount of energy required to emit electrons. ठीक है, तो इसके लिए फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन की जरूरत पड़ेगी अपन को। तो ध्यान देना, फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन क्या होती है, H nu is equal to what, work function plus maximum kinetic energy. ये होता है आपका photo electric equation, photo electric equation. ठीक है, चलो अब देखो ध्यान से, यहां पर, यहां पर अपन को फ्रीक्वेंसी गिवन नहीं है तो इसको लिखना पड़ेगा C by lambda. Work function मुझे कैलकुलेट करना है और मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी को स्टॉपिंग पोटेंशियल के टर्म्स में हम लिख सकते हैं E इंटू we not. ठीक है, चलो तो अब देखो ध्यान से, यहां पर फाई not की वैल्यू निकालनी है तो इसको शिफ्ट करो, तो H C by lambda minus E into V naught is equal to what, phi naught. Is it clear? ठीक है, तो अब देखो ध्यान से, वैल्यू पुट करनी है सबकी और सिंप्लीफाई करना है, काम खत्म। ठीक है, तो यहां पर हम देखते हैं, इधर देखो, ठीक है, चलो यहां से शुरुआत करते हैं। एच सी बाय लैम्डा, तो यहां पर एच की वैल्यू प्लैंक कांस्टेंट 6.6 मान लेता हूं मैं, 10 की पावर माइनस थर्टी फोर, सी का मतलब माइनस थर्टी फोर, यस, सी मतलब थ्री इंटू टेन की पावर एट, whole upon lambda, that is 488 nanometre. 488 nanometre का मतलब इंटू टेन की power minus nine minus E into V naught. तो ई की वैल्यू होती है 1.6 इंटू टेन की power minus nineteen into V naught, और वो है 0.38। अभी मैं थोड़ी देर के बाद मतलब अगले स्टेप में पुट करूंगा मैं, इक्वल टू चल रहा है आपका फाई नॉट। चलो ठीक है, अब आप देखो यहां पर थोड़ा सा अपन स्मार्ट कैलकुलेशन करेंगे, ठीक है। ये देखो अगर 10 की पावर को सॉल्व किया जाए तो माइनस थर्टी फोर और प्लस एट, ये हो गया minus twenty six, minus twenty six और माइनस नाइन मतलब प्लस नाइन, तो माइनस ट्वेंटी सिक्स और प्लस नाइन कितना हो जाएगा आपके पास, माइनस सेवनटीन, ठीक है। तो यहां पर आप देखें सिक्स पॉइंट सिक्स इंटू थ्री को साथ में लिखा, 10 की power minus seventeen whole upon four eighty eight minus one point six into ten to the power minus nineteen into V naught equal to phi naught चल रहा है, ठीक है। अब आप देखो ध्यान से, 10 की पावर माइनस सेवनटीन कॉमन आ सकता है, ठीक है, तो 10 की पावर माइनस सेवनटीन कॉमन ले लिया आपने, ये मल्टीप्लाई करो तो ये हो जाएगा थ्री सिक्स एटीन, एट वन और एटीन नाइनटीन पॉइंट एट, ठीक है, upon four eighty eight minus one point six into ten की पावर माइनस टू बचेगा ना, ठीक है, और ये आपका we not की value point three eight, point three eight, ठीक है, इक्वल टू फाइव not, है ना। चलो ठीक है, अब आप देखो ध्यान से, यहां पर कैलकुलेशन करनी है अपन को, तो फाई not की वैल्यू जो होगी वो कितनी हो जाएगी, तो यहां पर देखते हैं अपन फाई not की वैल्यू, तो 19.8 अपॉन 488 मैं कर देता हूं, तो यहां पर अपना आएगा 19.8 डिवाइडेड बाय 488, 0.04, ठीक है, ये आएगा आपका 10 की पावर माइनस सेवनटीन वैसा का वैसा, ये आएगा 0.04 माइनस, अब देखो मैं इंटू कर रहा हूं 1.6 इंटू 0.38, 1.6 इंटू 0.38 है ना, स्टॉपिंग पोटेंशियल 0.608, ठीक है। अब 0.608 में इंटू करोगे 10 की पावर माइनस टू, तो ये देखो ध्यान से इंटू टेन की पावर माइनस टू, ठीक है, इनका इंटू किया point six zero eight into ten की पावर माइनस टू, ठीक है। अब देखो क्या हो जाएगा, यहां पर टेन की power minus seventeen point zero four minus ten की पावर माइनस टू इंटू कर रहे हैं तो कितना आएगा, पॉइंट जीरो जीरो सिक्स, है ना, पॉइंट सिक्स यहां पर, फिर आपका दो डिजिट पीछे और आ जाएगा तो दो जीरो और आ जाएंगे, ठीक है। चलो तो अब देखो यहां पर सब्ट्रैक्शन करते हैं अपन, हम्म, यहां पर आ जाएगा आपके पास point zero four minus point zero zero six zero eight, तो ये आ रहा है आपका पॉइंट जीरो थ्री थ्री, तो ये आ जाएगा आपके पास टेन की पावर माइनस सेवनटीन, ठीक है, और into point zero three three nine two, इतना जूल आएगा। लेकिन अगर आप इसको एक इलेक्ट्रॉन के चार्ज का डिवाइड कर देते हो तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आ जाएगा। तो यहीं पर एक काम करते हैं अपन, point zero three three nine two into ten की पावर माइनस सेवनटीन को डिवाइड कर दो वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन से, ठीक है। तो जब आप इसको डिवाइड करोगे ना तो कितना आएगा आपके पास, यहां पर point zero three three nine two divided by one point six, तो ये आ रहा है आपके पास पॉइंट जीरो टू वन टू, ये आ रहा है आपका पॉइंट जीरो टू वन टू, ठीक है। और टेन की पावर माइनस नाइन, नाइनटीन ऊपर गया टेन की पावर प्लस नाइनटीन, तो minus seventeen plus nineteen plus two, ten की पावर टू मतलब हंड्रेड का इंटू, तो ये हो जाएगा आपके पास two point one two electron volt. This is the work function, ठीक है। तो कहानी सिंपल थी, बस कैलकुलेशन थोड़ा सा लेंदी था, है ना। चलो तो ये हो गया आपका सिंपल सा क्वेश्चन नंबर 11। अब आप लोग जरा इसका स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक है। चलो भाई अब देखते हैं यहां पर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12। देखो क्या निकालना है अपन को, calculate the momentum and de Broglie wavelength of the electrons accelerated through a potential difference of 56 volt, ठीक है। अब देखो मोमेंटम निकालना है अपन को, किसका अपन को निकालना है, इलेक्ट्रॉन्स का मोमेंटम निकालना है जब उसको एक्सेलरेट किया है इतना वोल्टेज अप्लाई करके। तो अब मेरी बात को सुनो ध्यान से, इधर देखो, इस अप्लाइड पोटेंशियल डिफरेंस के कारण उसके अंदर मोमेंटम आया है। तो आप ये बताओ, जब आप V voltage apply करते हो, ठीक है, तो आप कितना एनर्जी प्रोवाइड करते हो इलेक्ट्रॉन को? चार्ज इनटू पोटेंशियल डिफरेंस। और चार्ज कितना होगा? इलेक्ट्रॉन का चार्ज, क्योंकि आपने इलेक्ट्रॉन को एक्सेलरेट किया है। तो हम कहेंगे since E into V is equal to, ये जो एनर्जी प्रोवाइड की है आपने पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करके, वो काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट होगी ना उसकी, है कि नहीं? तो एक काम करते हैं, इसको अपन हाफ एम वी स्क्वायर ना लिख करके सिंपल ई के लिख दें हम लोग, ये काइनेटिक एनर्जी है, है कि नहीं? ठीक है। अब आप देखो यहां से आपको काइनेटिक एनर्जी मिल जाएगी, और मोमेंटम और काइनेटिक एनर्जी में रिलेशन क्या होता है, ठीक है, तो वो होता है P is equal to under root of two M into E K, है कि नहीं? ठीक है, चलो तो अब देखो ध्यान से, यहां पर अंडर रूट ऑफ टू एम जो काइनेटिक एनर्जी है उसको हम लिख देंगे ई इंटू we. तो बस कुछ नहीं है अब यहां पर, सिंपल इलेक्ट्रॉन का मास पुट करो, इलेक्ट्रॉन का चार्ज पुट करो, पोटेंशियल डिफरेंस पुट करो, ठीक है, काम हो जाएगा, मिल जाएगा मोमेंटम अपन को। तो ये बताओ two into mass of electron कितना होता है, नाइन पॉइंट वन होता है, ठीक है, नाइन मान लो, इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी वन, ठीक है। इलेक्ट्रॉन का चार्ज बताइए आपको वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन, और अप्लाइड पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, तो अप्लाइड पोटेंशियल डिफरेंस है फिफ्टी सिक्स, ठीक है। बस इसका कैलकुलेशन कर लेते हैं अपन, है ना। तो कितना हो जाएगा आपके पास, तो momentum is equal to, momentum is equal to under root of what, ये देखो आप ध्यान से, तो two into nine eighteen, eighteen into one point six into fifty six और minus thirty one minus nineteen, तो कितना हो जाएगा आपके पास, माइनस फिफ्टी, टेन की पावर माइनस फिफ्टी, ठीक है। अब आप देखो ध्यान से, इनका इंटू करते हैं, तो एक काम करते हैं, इनका इंटू कितना होगा, तो यहां पर देखो 18 into one point six into fifty six, that is one six one two point eight, one six one two point eight, ठीक है, इंटू इसका रूट हो जाएगा टेन की पावर माइनस ट्वेंटी फाइव, है कि नहीं? जब अपन पावर का रूट करते हैं तो पावर हाफ हो जाता है, ठीक है। चलो अब आप देखो ध्यान से, ये सोलह सौ के आसपास है ना ये, और सोलह सौ का रूट जो होता है करीब चालीस होता है आपका, तो चालीस के आसपास ही आएगा उसका रूट, है ना, ठीक है। देखते हैं कितना आएगा, तो अपन को देखना है यहां पर रूट ऑफ ठीक है, रूट ऑफ 1612.8, ठीक है, तो ये आ रहा है आपका 40.15, मैंने कहा था आपको, है ना, 40 के आसपास आएगा, 40.15 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी फाइव, ठीक है, तो इसको आप लिख सकते हो 4.015, ठीक है, इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी फोर। पॉइंट पीछे लाओगे तो आपका एक पावर नेगेटिव में कम हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया इतना मोमेंटम, इतना किलोग्राम मीटर पर सेकेंड, ठीक है, ये हो गया आपका मोमेंटम इलेक्ट्रॉन का। Is it clear? ठीक है। नाउ इसके बाद अपन को निकालना है de Broglie wavelength of electrons. तो आप ये बताओ, आप लोगों ने पढ़ा होगा डी ब्रोगली वेवलेंथ जो इलेक्ट्रॉन का होता है वो होता है 12.27 upon root of applied potential difference, that is 56, इतना एंगस्ट्रॉम होता है। तो बस कुछ नहीं करना, 12.27 को 56 के रूट से डिवाइड करना है तो उतना एंगस्ट्रॉम हो जाएगा, है कि नहीं? तो ये आप लोग खुद आप लोग कर लेना। This is your answer, simple, clear है चीज, है ना? चलो, तो ये हो गया आपका सिंपल सा क्वेश्चन नंबर 12, है ना? ठीक है, तो अब आप लोग एक काम करें, इसका स्क्रीनशॉट ले लें आप लोग, ठीक है, फिर अपन आगे काम करते हैं। ठीक है, चलो अब देखो आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13, ध्यान देना। थर्टींथ में क्या बोलता है, फिर से कहानी है वही, what is the momentum, speed and de Broglie wavelength of electron with kinetic energy 120 electron volt. ठीक है, तो यहां पर काइनेटिक एनर्जी गिवन है और अपन को मोमेंटम निकालना है, स्पीड निकालना है, डी ब्रोगली वेवलेंथ निकालना है, ये सारे काम करने हैं। ठीक है, तो ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, बस कैलकुलेशन चाहिए अपने को यहां पर। तो आप ये बताओ काइनेटिक एनर्जी और मोमेंटम में क्या रिलेशन होता है, अभी देखा था अपन ने, P is equal to under root of two M into kinetic energy, है कि नहीं? बस यहां पर पुट करो two into mass of electron nine into ten की पावर माइनस थर्टी वन, ठीक है। फिर काइनेटिक एनर्जी डायरेक्टली गिवन है 120 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, लेकिन इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा into 120 into 1.6 into ten की पावर माइनस नाइनटीन, ठीक है। चलो, तो अब यहां पर कैलकुलेशन करते हैं अपन। देखो ध्यान से, थोड़ा सा स्मार्ट वर्क करें क्या अपन, है ना। देखो एक मिनट, आप ये बताओ माइनस थर्टी वन और माइनस नाइनटीन हो गया माइनस फिफ्टी, ठीक है, और टेन की पावर माइनस फिफ्टी का रूट कितना होगा, टेन की पावर माइनस ट्वेंटी फाइव, नौ का रूट हो गया थ्री, इसका जीरो इसको गिफ्ट कर दो हो जाएगा सोलह, तो सोलह का रूट हो गया चार, है कि नहीं, ये हो गया बारह और ये दो, तो आपका रूट में बच जाएगा ट्वेल्व इंटू टू ट्वेंटी फोर, है कि नहीं, ठीक है। थोड़ा सा स्मार्ट काम किया मैंने यहां पर, ठीक है। चलो अब देखो ध्यान से यहां पर थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, रूट ट्वेंटी फोर कितना होगा, तो टू ट्वेल्व टू सिक्स और टू थ्री, मतलब आपका आएगा कितना आपके पास, इसका रूट कितना आएगा, टू रूट सिक्स आएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपके पास टू रूट सिक्स आएगा, है कि नहीं, ठीक है। चलो इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी फाइव, तो ये आ जाएगा twenty four root six into ten की पावर माइनस ट्वेंटी फाइव, इतना किलोग्राम मीटर पर सेकेंड होगा। अब आप जब रूट सिक्स की वैल्यू पुट करेंगे तो आपको एग्जैक्ट वैल्यू मिल जाएगी। Is it clear? ठीक है, चलो तो ये हो गया आपका सिंपल सा ए पार्ट। नाउ अब देखते हैं इसका बी पार्ट, है ना। तो देखो ध्यान से आप लोग यहां पर बी पार्ट देखते हैं। तो बी पार्ट निकालना स्पीड, तो सिंपल काइनेटिक एनर्जी को इक्वेट कर दो भाई हाफ एम वी स्क्वायर से, मिल जाएगा वेलोसिटी। तो आप हम बोलेंगे यहां पर since half m v square is equal to kinetic energy, अब यहां से वेलोसिटी निकालनी है, मतलब स्पीड निकालनी है अपन को, तो v square equal to what, two into kinetic energy upon mass का अंडर रूट करेंगे अपन अगले स्टेप में, तो ये कितना हो जाएगा two into E K upon M. अब देखो यहां पर भी थोड़ा सा स्मार्ट वर्क करेंगे अपन। काइनेटिक एनर्जी कितना है 120 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, 120 इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल में करना होगा, 10 की power minus nineteen whole upon mass nine into ten की पावर माइनस थर्टी वन, ठीक है। अब आप देखो ध्यान से, इसको जीरो गिफ्ट करो, 16, 16 का रूट कितना चार, नौ का रूट तीन, चलो भाई बाहर हो गए ये। अभी यहां पर बचा हुआ है बारह और दो चौबीस बस, ठीक है। टेन की पावर माइनस नाइनटीन, ये देखो ध्यान से, माइनस नाइनटीन प्लस थर्टी वन, तो माइनस नाइनटीन और प्लस थर्टी वन कितना हो गया भाई बारह, है ना, बारह, यस। तो ये हो जाएगा यहां पर, ये हो जाएगा two into twelve twenty four into ten की पावर ट्वेल्व, तो यहां पर हो जाएगा चौबीस का रूट अभी निकाला टू रूट सिक्स ना, तो four into two root six upon three और ये टेन की पावर सिक्स हो जाएगा, तो फोर टू जा एट, तो यहां पर आंसर आ जाएगा आपका सिंपल कितना, eight root six upon three into ten की पावर सिक्स मीटर पर सेकेंड।
है ना। रूट सिक्स की वैल्यू इंटू करके एट में डिवाइड बाय थ्री कर लेना, वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो ये हो गया आपका सिंपल स्पीड, क्लियर है, ठीक है। चलो अब हम बात करेंगे C part, de Broglie wavelength निकालना है अपन को, है ना। तो एक बात बताओ, यहां पर मैं कर देता हूं आपको सी वाला पार्ट, देखो इतने से में हो जाएगा। सी पार्ट देखो, मुझे निकालनी है डी ब्रोगली वेवलेंथ, तो आप बताओ lambda equal to H upon M, sorry H upon P होता है ना, वही एम वी मतलब पी। तो आप ये बताओ, आप मोमेंटम निकाल चुके हैं ना, ये बस पुट कर दो यार, 6.6 इंटू टेन की power minus thirty four whole upon ये कितना आपका twenty four root six into ten की पावर माइनस ट्वेंटी फाइव। तो यहां पर कितना हो जाएगा ये, तो मैं एक काम करता हूं पूरा ही कर लेता हूं मैं कैलकुलेशन, ठीक है। हाँ, तो यहां पर करना है अपने को 6.6 डिवाइडेड बाय 24, ठीक है, ये हो गया आपका 0.275, है ना, 0.275 अपॉन रूट सिक्स, ठीक है भाई। तो 0.2675 डिवाइडेड बाय रूट ऑफ सिक्स, ठीक है। तो ये हो रहा है कितना आपके पास, ये आ रहा है point one one two two, point one one two two, और भी डिजिट्स आगे हैं लेकिन मैंने इतना ही लिखा मैंने। 10 की पावर माइनस थर्टी फोर और माइनस प्लस ट्वेंटी फाइव कितना आएगा, 5 और 4 9, माइनस नाइन, ठीक है। तो इसको अगर हम लिखें ऐसा तो मैं बोल सकता हूं इसको अगर मुझे कन्वर्ट करना हो तो 1.12, या इसमें छोड़ दो ऐसा ही, ये हो जाएगा 0.1122 नैनोमीटर। 10 की पावर माइनस नाइन का मतलब क्या होता है, नैनोमीटर, ठीक है। चलो तो ये हो गया आपका सिंपल सा सी वाला पार्ट, है ना, ठीक है। तो ये सिंपल क्वेश्चन था, है ना। तो अब जरा आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लें, है ना, फिर देखते हैं अपन नेक्स्ट, ठीक है। चलो चले भाई, तो अब देखते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है वो। बड़े सिंपल सिंपल क्वेश्चन है लेकिन कैलकुलेशन थोड़ा ज्यादा रिक्वायर्ड है ना, ठीक है। अब देखो, the wavelength of light from the spectral emission line of sodium is 589 nanometre, wavelength given है अपन को। Find the kinetic energy at which an electron and neutron would have same de Broglie wavelength. अपन को इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन दोनों का क्या निकालना है अपन को, काइनेटिक एनर्जी निकालनी है, है ना, जब दोनों का वेवलेंथ सेम हो। तो एक बात बताओ, वेवलेंथ और काइनेटिक एनर्जी में रिलेशन क्या होता है? देखो यहां पर हम कहेंगे कि since lambda equal to H upon P होता है, पी, और पी को काइनेटिक एनर्जी के टर्म्स में अभी बोला था मैंने आपको टू एम इंटू ई के, अब यहां से काइनेटिक एनर्जी का अगर एक्सप्रेशन देखें तो क्या आएगा, स्क्वायरिंग करनी पड़ेगी अपन को, तो lambda square equal to h square upon two m into E K. तो यहां पर ई के को ऊपर करो, E K equal to h square upon two m into lambda square, है कि नहीं? ठीक है, चलो अब बताओ, अगर मुझे निकालना है इलेक्ट्रॉन का काइनेटिक एनर्जी तो हम इलेक्ट्रॉन का मास रखेंगे, मुझे निकालना है न्यूट्रॉन का काइनेटिक एनर्जी तो न्यूट्रॉन का मास रखेंगे, है कि नहीं? और दोनों में वेवलेंथ यही रखेंगे क्योंकि उसने कहा same de Broglie wavelength. Simple कहानी है, ठीक है। तो बस कैलकुलेशन है भाई यहां पर, ये देख लो, ये देखो, आप ये बताओ ए पार्ट के लिए है ना, फॉर इलेक्ट्रॉन, फॉर इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अब देखो ध्यान से, फॉर इलेक्ट्रॉन यहां पर हम बोलेंगे kinetic energy is equal to what, h square upon two m into lambda square, है कि नहीं? ठीक है। अब देखो ध्यान से, h का स्क्वायर मतलब 6.6 इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी फोर उसका square, two into mass of electron होता है नाइन इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी वन, और लैम्डा स्क्वायर मतलब इसका स्क्वायर 589 इंटू टेन की पावर माइनस नाइन होल स्क्वायर, ठीक है, होल स्क्वायर, ठीक है। चलो अब देखो यहां पर कैलकुलेशन है बस यहां पर, ठीक है, ध्यान देना आप लोग यहां पर। तो E K is equal to क्या हो जाएगा, एच का स्क्वायर, अब 6.6 का स्क्वायर करते हैं यार, तो कितना हो जाएगा आपके पास, बस यहां पर बार बार कैलकुलेटर चलाना पड़ रहा है अपन को। 6.6 इंटू 6.6 43.56, तो 43.56 इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी फोर का स्क्वायर हो जाएगा कितना, माइनस सिक्सटी एट होल अपॉन, अब देखो टू नाइन एटीन इंटू फाइव एटी नाइन का स्क्वायर, तो एक काम करते हैं five eighty nine into five eighty nine, ठीक है, और इंटू, चलो ठीक है ये लिख लेता हूं पहले मैं, three four six nine two one into, अब देखो यहां पर माइनस थर्टी वन है, ये माइनस एटीन होगा ना, तो माइनस थर्टी वन और माइनस एटीन, तो ये हो जाएगा कितना, माइनस फोर्टी नाइन, माइनस फोर्टी नाइन, ठीक है। अब आप देखेंगे ध्यान से तो यहां पर, यहां पर 43.56 डिवाइडेड बाय 18, फिर डिवाइडेड बाय 346921, ये आ रहा है आपका पॉइंट तीन और दो पांच, तीन दो पांच, एक दो तीन चार पांच, ठीक है, 697 इंटू टेन की पावर। अब देखो ध्यान से, यहां पर है माइनस सिक्सटी एट है कि नहीं, तो माइनस सिक्सटी एट है और ये माइनस फोर्टी नाइन हो गया प्लस फोर्टी नाइन, तो कितना हो जाएगा आपके पास माइनस सिक्सटी एट और प्लस फोर्टी नाइन, तो ये हो जाएगा एक पचास और फिर अट्ठारह, तो मतलब माइनस नाइनटीन, ठीक है, इतनी कहानी हो जाएगी, है ना। अब यहां पर देखेंगे ये जो आंसर आएगा वो जूल में आएगा, is it clear? ठीक है, तो अब देखो ध्यान से यहां पर अगर मैं इसको डिवाइड कर दूं पॉइंट जीरो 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 जीरो, ठीक है, सिक्स नाइन सेवन इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन को डिवाइड कर दूं किससे, वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन से, तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आ जाएगा ये, लेकिन बहुत कम काइनेटिक एनर्जी होगी यहां पर। तो E K is equal to what, ये आ जाएगा आपके पास, ये आ जाएगा आपके पास point zero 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 six nine seven divided by one point six, तो ये आ रहा है आपके पास पॉइंट और ये एक दो तीन चार पांच पांच फोर थ्री इतना इलेक्ट्रॉन वोल्ट के आसपास आएगा आपका, मतलब बहुत कम एनर्जी होगी यहां पर, है कि नहीं, ठीक है, क्योंकि यहां पर जो काइनेटिक एनर्जी है ना, मतलब जो आपका वेवलेंथ है वो आपका 589 नैनोमीटर है, ठीक है, मतलब काइनेटिक एनर्जी जो है बहुत ही कम वैल्यू है यहां पर, ठीक है। चलो ये हो गया आपका काइनेटिक एनर्जी किसके लिए, इलेक्ट्रॉन के लिए। अब अगर हम बात करें किसके लिए, अब हम बात करते हैं न्यूट्रॉन के लिए, तो ध्यान देना आप लोग यहां पर, तो न्यूट्रॉन की बात करते हैं तो फॉर न्यूट्रॉन, फॉर न्यूट्रॉन अपन को क्या करना होगा, यहां पर न्यूट्रॉन का मास रखना होगा, ठीक है। चलो तो यहां पर देखें आप, E K is equal to H का स्क्वायर, ठीक है, तो एच का स्क्वायर मतलब ये वाली वैल्यू मैं डायरेक्टली पुट कर रहा हूं, 43.56 इंटू टेन की पावर माइनस सिक्सटी एट, ठीक है, whole upon, whole upon. Now अब देखो ध्यान से यहां पर two into mass of neutron, Two into mass of neutron. तो मास ऑफ न्यूट्रॉन कितना होता है, तो वो होता है 1.66 समथिंग इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन, ठीक है। और लैम्डा का स्क्वायर, लैम्डा का स्क्वायर किया था अपन ने, तो 589 का स्क्वायर ये आया था अपने पास कितना, तो ये आया था आपके पास 346921, है ना, इंटू टेन की पावर माइनस एटीन। अच्छा देखो यहां पर ध्यान से, टेन की पावर माइनस एटीन, ठीक है। चलो अब आप देखोगे यहां पर ध्यान से, सारा कैलकुलेशन का खेल है अब यहां पर, ठीक है। 43.56 डिवाइडेड बाय 2, ठीक है, ओके। उसके बाद आपका डिवाइडेड बाय 1.6, ठीक है, डिवाइडेड बाय 346921, ठीक है। तो ये आ रहा है आपके पास चार जीरो पॉइंट जीरो जीरो जीरो, ठीक है, पॉइंट जीरो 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 जीरो, एक दो तीन चार और थ्री नाइन, ठीक है, टू इंटू टेन की पावर, ये देखते हैं अब minus twenty seven minus eighteen कितना होगा, तो ये हो जाएगा minus forty five, minus forty five और minus sixty eight plus forty five कितना हो जाएगा आपके पास, पांच अट्ठारह पांच तेईस माइनस ट्वेंटी थ्री, ठीक है। और ये जो भी आंसर आएगा वो जूल में आएगा, लेकिन इसको डिवाइड करोगे आप 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन से, तो ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आ जाएगा काइनेटिक एनर्जी। तो कितना आएगा आपके पास, देख लेता हूं मैं, यहां पर आएगा आपके पास ये point zero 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 three nine two divided by 1.6, ठीक है। तो ये आ रहा है आपके पास आंसर यहां पर point zero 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 चार zero two four five into ten की power minus twenty three plus nineteen plus minus four, ठीक है, टेन की पावर माइनस फोर। तो यहां पर मेरे पास जगह नहीं है, तो एक काम करते हैं, मैं यहां पर इसका आंसर लिख रहा हूं, मैं इधर देखो यहां पर आंसर लिख रहा हूं मैं, ठीक है। तो ये है आपका point zero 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 two four five और टेन की पावर माइनस फोर, इतना इलेक्ट्रॉन वोल्ट होगा आपका काइनेटिक एनर्जी। तो ये न्यूट्रॉन का था, ठीक है। तो बस डिफिकल्ट नहीं है, बस कैलकुलेशन थोड़ा सा लेंदी है, है ना, ठीक है। चलें तो इसका जरा आप लोग स्क्रीनशॉट ले लें, फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलें अब देखते हैं अपन यहां पर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है वो। देखो फिफ्टींथ क्वेश्चन में अपन को डी ब्रोगली वेवलेंथ निकालना है, ठीक है, इन तीनों का। एक बुलेट है जिसका मास है पॉइंट जीरो फोर के जी, ट्रैवल कर रहा है कितने स्पीड से, वन किलोमीटर पर सेकेंड से। इसका निकालना है, है ना, अपन को डी ब्रोगली वेवलेंथ, अपन को तीनों का निकालना है डी ब्रोगली वेवलेंथ। तो एक एक करके काम करना शुरू करते हैं, ठीक है। आओ तो यहां पर देखो ध्यान से, पहला पार्ट जो हम ए कर रहे हैं, डी ब्रोगली वेवलेंथ जो होता है ना, lambda equal to H upon M V होता है, ठीक है। कुछ नहीं करना, बस वैल्यू पुट करके सॉल्व करना है, कैलकुलेशन है बस। तो 6.6 इंटू टेन की power minus thirty four Planck constant, mass कितना है बॉल का 0.04, ठीक है, और यहां पर आपका है स्पीड है वन किलोमीटर पर सेकेंड है भाई, ध्यान रखना यूनिट को लेकर के, वन किलोमीटर पर सेकेंड है, लेकिन अपन को रखना होता है मीटर पर सेकेंड में, तो किलोमीटर को मीटर में करोगे, टेन की पावर थ्री का इंटू करोगे तो टेन की पावर थ्री मीटर पर सेकेंड, ठीक है। चलो अब यहां पर देखो ध्यान से, तो ये आपका अगर मैं डायरेक्ट कैलकुलेशन करूं तो 66 इंटू टेन की पावर मैं माइनस थर्टी फाइव लिख सकता हूं, ठीक है, अपॉन में इसको लिख सकता हूं फोर इंटू टेन की पावर माइनस टू और ये टेन की पावर थ्री हो रहा है, ठीक है। चलो तो अब देखो ध्यान से यहां पर कितना हो जाएगा ये, तो फोर वन जा फोर और फिर टू सिक्स सिक्सटीन ट्वेंटी फोर हो गया आपका, ठीक है। तो ये टू सिक्स आपका ट्वेंटी फोर और फिर टू जीरो मतलब फाइव, ठीक है, तो सिक्सटीन पॉइंट फाइव हो गया आपका, ठीक है। चलो तो सिक्सटीन पॉइंट फाइव इंटू ये टेन की पावर वन ऊपर गया माइनस वन, टेन की पावर माइनस थर्टी सिक्स मीटर, तो ये हो गया वेवलेंथ पहले वाले का, इजी, ठीक है। चलो अब देखो जरा बी वाला पार्ट देखो, है ना, बी पार्ट देखते हैं अपन यहां पर। बी पार्ट का निकालना है वेवलेंथ, तो h upon mass into velocity, h वही 6.6 इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी फोर और मास कितना है इस बार बॉल है जिसका मास है पॉइंट जीरो सिक्स, ठीक है भाई, पॉइंट जीरो सिक्स इंटू यहां पर स्पीड कितनी है वन मीटर पर सेकेंड है, अच्छी बात है, ठीक है। तो अब बताओ बहुत सिंपल कैलकुलेशन, 66 इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी फाइव लिख सकते हैं इसको सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस टू लिख सकते हैं, ये हो गया इलेवन, तो हो गया आपका इलेवन इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी थ्री। क्लियर? ठीक है, minus thirty three, minus two ऊपर चला गया तो minus thirty five plus two minus thirty three metre. ये हो गया आपका सिंपल, है ना। Now C part देखते हैं अपन, बढ़िया जल्दी जल्दी देखो यहां पर, यहां पर इसका निकालना है lambda equal to H, H कितना सिक्स पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी फोर और अपॉन एम वी, मास कितना है तो वन इंटू टेन की पावर माइनस नाइन, वेलोसिटी कितनी है टू पॉइंट टू। वाह क्या कैलकुलेशन है यार, डायरेक्ट कैंसिल करो थ्री, ठीक है, तो यहां पर थ्री इंटू टेन की power minus thirty four plus nine कितना हो जाएगा, तो माइनस ट्वेंटी फाइव, इतना मीटर आ गया आंसर। सिंपल क्वेश्चन है कि नहीं? ठीक है, चलो भाई, तो ये हो गया आपका सिंपल क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। अब जरा इसका स्क्रीनशॉट ले लें आप लोग। चले, तो यहां पर अपना ये फिफ्टीन क्वेश्चन सॉल्व होता है, ठीक है। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटीन, वो अपन नेक्स्ट पार्ट से देखेंगे, है ना। तो ऐसे करके हमने पार्ट में डिवाइड किया है, ठीक है, तो आपकी आप ताकि आपको ज्यादा देर तक चीजों को ना देखना पड़े, है ना, ठीक है। तो ऐसी वीडियो को देखने के लिए क्या करना है आपको, सिंपल Magnet Brains डॉट कॉम पे जाना है, या फिर जो Magnet Brains का जो यूट्यूब चैनल है वहां पर आप जाएं, वहां पर आपको ऐसे बहुत सारे कोर्स मिलेंगे जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपने एक दो टॉपिक पढ़ा तो फिर कोई कूपन लगाना पड़ा, पेमेंट करना पड़ा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। यहाँ पर सारा कंटेंट बिल्कुल क्वालिटी कंटेंट आपके लिए बिल्कुल फ्री अवेलेबल है, है ना। तो बस अंत में यही कहूँगा, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप इसको लाइक ज़रूर करें, और अगर आप चैनल में नए हो तो आप इसको जल्दी सब्सक्राइब करें ताकि कोई भी अपकमिंग वीडियो हो वो आपसे बिल्कुल मिस ना हो, और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें ताकि उनको भी इसका फ़ायदा मिल पाए। Thank you.